बिहार चरकार के उद्यूप मंत्री सैयद शेहनवाज हुसेन ने कटरपंथी मजभी तंजीमों को नसीहत दी है। हुसेन ने कहा कि देश में आजादी के बाद जिन लोगों को हिंदुस्तान से प्यार था वो यहीं रहे गए और जिनको हिंदुस्तान से कोई लगाव नहीं था वो पाकिस्तान चले गए। अजिन को मुहबत नहीं थी वो यहां चौप पर चले गए। लेकिन जो आज गये वो महाजिन मन के रह रहे आज भी जो लोगो खिलाफ़त आंगों के भी आज नहीं कहते हैं। कि यहां से बड़े बड़े लगाव बड़े लोग हिंदुस्तान से चले गया उखानिस्तान की तरफ कोई बच के नहीं आया दौलत की मुट्टे लिए। कि यहां जो रिश्टा वालाना बरकलामाजाज ने आजानी के वक्त में जाम मजजद के सीरी से कहा था एए बुसल्मानों तुम्हे वहां अपना हम्मजब मिल जाएगा अपना हमबतन नहीं कि यह सी का एक्जाम हो रहा है जो इमानदार होगा सरकार का होगा वो मसाबत के वहीं उद्योग मंतरी शेहनवाज हुसेन ने कहा कि बेहार में मेहरती युवाओं को उद्योग धंदे के लिए 10 लाख रुपई का लोन दिया जा रहा है इसमें 5 लाख रुपई तो अनुदान के तौर पर सरकार युवाओं को दे रही है हुसेन ने कहा कि बेहार में नितिश कुमार ही 2025 तक मुखे मंतरी रहेंगे उन्होंने कहा कि नितिश सरकार उद्योग और धंदे के जरिये भी रोजगार मोहिय करा रही है मैं उर्दोग मंतरी के कॉर्पर आपके उन्हीं के खराव कर जाओं अभी उर्दोग का वातवरण है अच्छी सगस्त्रिबाद है अब खराव कर दीजिए का दूसरी का खराव नहीं होगा आप पीछे से लिजिए लिए अच्छी तरह मालूम है कि पहला प्लांट हमने एन मैं ऊसरी के लोगा आपके दूसरी के लोग लगें वहीं होजदी ने कहा कि जातीगत जन्गणणा पर अंतिम फैसला प्रदान मंतरी नरिंडर मोदी ही लेंगे वहीं अफगानिस्तान की वरतमान हालात पर भी हुसेन ने दुखवेक्ट किया है दार्मिक कटरता किसी भी समाज और राष्ट को बरबरबादी की खाई में धकिल देता है। इसलिए कटरपंथियों को कभी भी स्विकार नहीं करना चाहिए। पंजाब केसरी टीवी के लिए बेगुसराय से संतोष प्रसाद की रिपोर्ट।